गुरुग्राम में भारी बारिश के बाद दर्दनाक हादसा हुआ है। यहाँ पर इफको चौक मेट्रो स्टेशन के पास बरसात के दौरान पेड़ के गिरने से टूटी बिजली की हाई टेंशन तारें और सड़क पर जा रहे तीन व्यक्ति करंट की चपेट में इसकी वजह से आ गए। तीनों की मौके पर ही मौत हो गई। जल भराव के कारण काफी देर बाद जो है शवों का पता चल पाया। तीनों व्यक्ति का शव पोस्टमार्टम हाउस भेजा गया है। मृतक जयपाल कुरियन कंपनी में ड्राइवर हैं। नांगल चौधरी जिला महेंद्रगढ़ का रहने वाला है और मृतक दिवेश उन्नाव यूपी के रहने वाले हैं। मृतक वसी उज़मा यूपी सुल्तानपुर के रहने वाले थे और Malhotra cable company Manesar IMT में क्वालिटी इंजीनियर के तौर पर काम करते थे। गुरुग्राम पुलिस अब इस मामले की जांच कर रही है। अश्विन हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अश्विन, बहुत दुखद हादसा है ये, कैसे ही हादसा हुआ और ये भी बताया जा रहा है वहाँ पर पानी भरा हुआ था, काफी वक्त लगा ये हादसा हुआ है ये पता चलने में भी।
हम्म, जी ये ये घटना कल रात की है। ये इफको चौक मेट्रो स्टेशन के पास की घटना है जब ये तीनों लोग मेट्रो स्टेशन की तरफ जा रहे थे लेकिन बिजली की वजह बिजली के तार टूटे हुए थे जिसकी वजह से उनको करंट लग गई और करंट लगने के बाद मौत हो गई उनकी। काफ़ी देर बाद जैसा पुलिस ने बताया कि वो शव की जांच कर पाए, उसके बाद उन्होंने परिजनों को सूचना दी। इस वक्त मेरे साथ महेंद्रगढ़ के जो जसपाल जी उनके परिवार हैं। आप अभी इस, इस पुलिस स्टेशन आए हैं यहाँ पे, ये कब पता चला आपको कि उनकी डेथ हो चुकी है?
देखिए, हमें रात में सूचना दी गई पुलिस के द्वारा कि आपका जो भाई है जयपाल, उसकी यहाँ पे करंट लगने से डेथ हो गई है, आप थाने पे आ जाइए। हम जब थाने पे पहुँचे तब उन्होंने बताया हमें कि वहाँ से एक पेड़ गिर गया, ऊपर से तार जा रहा था, उस वो तार नीचे गिरने से और पानी भरा हुआ था, उससे करंट लगने से मौत हो गई। लेकिन जब हमने मौके पे जाके देखा तो वहाँ पे ऊपर से कोई तार नहीं जा रहा था, ना कोई तार टूट के गिरा है, एक पेड़ छोटा सा साइड में गिरा हुआ था। लेकिन जब फुटपाथ के पास से हमने मुआयना किया, जिस फुटपाथ से लोग आते जाते हैं, तो वहाँ पे एक अंडरग्राउंड जो केबल था बिजली विभाग का, वो एक हाई टेंशन केबल है एक बड़े साइज का, उसके तीनों के तीनों सिरे खुले हुए थे, नंगे पानी में लगे हुए थे और स्पार्किंग के उसके ऊपर निशान है शॉर्ट सर्किट के, उसकी वजह से वहाँ पे चारों तरफ करंट फैल रहा था। और जो लोग अपने रास्ते जा रहे थे, फुटपाथ के यूज करते पैदल पैदल चलने वाले लोग, तो वहाँ पे जैसे ही उस पानी के संपर्क में आए तो वहाँ पे करंट फैला हुआ था और उन लोगों की डेथ हो गई। जैसे यहाँ पे आईओ मुकेश कुमार है, उसके फ़ोन में हमने उन्होंने पहचान के लिए वीडियो दिखाया कि ये आप डेड बॉडी देख लें, तो उसमें जयपाल हमारा भाई है और एक दूसरा कोई यूपी का रहने वाला व्यक्ति है, दोनों की डेड बॉडी एक जगह पर थी और वो पानी इतना भरा हुआ था कि वो उसमें तैर रही थी।
तो ये अभी पुलिस बता रही कि बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। उन्होंने बताया कुछ आगे हुआ क्या था, कैसे मरे और कब उन्होंने डेड बॉडी को रिकवर किया है वहाँ से?
देखिए, उन्होंने ये कहा है कि नौ बजे के आसपास की ये घटना है और उन्होंने हमें सूचना दो ढाई बजे के समय दी रात में और उन्होंने कहा कि हमारे पास पब्लिक कॉल आया था तो जाके देखा तो बॉडियाँ पानी में के अंदर तैर रही थी। तो और उसके बाद में उन्होंने कह रहे हैं कि जो भी कार्रवाइयाँ उन्होंने की वहाँ से बॉडियाँ उठवा के मोर्चरी रखवाई है।
तो जैसा आपने सुना अभी जसपाल के परिवार को, यहाँ पे और दोनों भी जो मृतक हैं उनके परिवार भी आए हैं। हालाँकि वसीम के परिवार को, परिवार की तरफ से जो लोग आए हैं उन्हें नहीं बताया गया कि अभी तक उनकी मौत हुई या नहीं हुई है। लेकिन पुलिस पे आरोप लग रहा है कि जो हाई टेंशन तार कहने की बात है कि जो हाई टेंशन तार टूटने की वजह से करंट लगा है, वैसी बात परिवारजन नकार रहे हैं। उनका कहना है कि वो तार अंडरग्राउंड थे और खुले तार थे और कल रात को जब जलभराव ज़्यादा हो गया तो उस तार की वजह से वह उस इलाके में जो फुटपाथ है वहाँ पे करंट आ गया, जिसकी वजह से इन तीनों की मौत हुई है।
बहुत शुक्रिया अश्विनी आपका ये सब जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो लापरवाही की शिकायत वहां पर जो परिजन हैं वो कर रहे हैं इस मामले में। ये दुखद हादसा यहाँ पर हुआ है। हाई टेंशन वायर की चपेट में आने से तीन लोगों की यहाँ गुरुग्राम में मौत हो गई है।